नमस्कार। आलोचना की एक नई और समग्र दृष्टि की तलाश से जुड़ी इस निबंध श्रृंखला की छठी कड़ी आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। इसे पेश करने में बार बार व्यवधान आते रहे। तकनीकी कारणों से ही मैं इसकी सही तरह से रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रहा था। बहरहाल, फिर आज एक कोशिश। हमारे इस निबंध का शीर्षक है सम्पादकाचार्य महावीरप्रसाद द्विवेदी और रामविलास शर्मा की दी हुई उलझनें। यह निबंध 2016 में लिखा गया था और इसका प्रारंभ हम 2016 में ही इकोनॉमिस्ट के एक अंक के अंतिम पृष्ठों के स्तंभ से की चर्चा से कर रहे हैं तो उससे आप पूरे संदर्भ को जोड़ पाएँगे। निबंध इस प्रकार शुरू होता है। इकोनॉमिस्ट पत्रिका के ताज़ा 21 से 27 मई 2016 के अंक के अंतिम पृष्ठों पर भाषा शास्त्री जॉनसन के नाम के स्तंभ में प्रिवेलिंग विंड्स अभी की हवा शीर्षक से अंग्रेज़ी भाषा में आधी सदी से चल रहे एक भारी युद्ध और उसके अब लगभग समित हो जाने की दिलचस्प कहानी कही गई है। यह युद्ध है भाषा में शब्दों के प्रयोग के बारे में युद्ध। इसमें वे बताते हैं कि कैसे अंग्रेज़ी के भाषा विज्ञानी अब तक दो शिविरों में बटे हुए थे। एक ओर कोशकार और अकादमिक भाषा शास्त्री थे तो दूसरी ओर परंपरागत लेखक और संपादक। 1961 में वेबस्टर्स का तीसरा नया अंतर्राष्ट्रीय शब्दकोश आया था और उसमें आइंट तथा इर्रिगार्डलेस की तरह के चलताऊ शब्दों को शामिल किया गया था। इसने तब सबको बुरी तरह से चौंका दिया था। दो खेमे तैयार हो गए थे। पहला खेमा लीक पकड़कर चलने की नसीहत देने वाले नुस्खेबाजों का, जिन्हें प्रिस्क्रिप्शनिस्ट कहा गया, और दूसरा खेमा जीवन में आ रहे परिवर्तनों को स्वीकारने की बात पर बल देने वाले वास्तववादियों का, जिन्हें डिस्क्राइबर कहा गया। दोनों एक दूसरे का खूब मज़ाक उड़ाते थे। नुस्खेबाजों पर आरोप था कि वे वास्तविक दुनिया से इनकार करके तानाशाह बने हुए हैं और वास्तववादियों को कहा जाता था कि उनके पास अपना कोई मानदंड ही नहीं है। जो चीज़ सामने आई उसी पर ठप्पा लगा देते हैं।
बहरहाल, इसी बीच एक वास्तववादी स्टीवन पिंकर की किताब आई, द सेंस ऑफ़ स्टाइल. इस किताब का अंत एक अच्छे लेखन के बारे में दिए गए सुझाव अर्थात नुस्खे से किया गया था। यह करना चाहिए, यह नहीं करना चाहिए। यद्यपि उनकी बातें वास्तव पर अर्थात चलन की भाषा पर ही आधारित थी, लेकिन फिर भी यह सवाल रह गया था कि अंत में आखिर, कि अंत में वे भी तो एक नुस्खे तक ही पहुँच गए थे। इसके अलावा ब्रायन गार्नर की दो किताबें आई, गार्नर्स मॉडर्न इंग्लिश यूसेज और the Chicago guide to grammar usage and punctuation. इनके शीर्षक ही बताते हैं कि इनका घोषित उद्देश्य भाषा के प्रयोग में क्या करना चाहिए और क्या करने से बचना चाहिए के नुस्खे बताना था। लेकिन गार्नर अपने को एक वास्तव परक नुस्खेबाज, डिस्क्रिप्टिव प्रिस्क्राइबर बताते हैं। अर्थात उनके नुस्खे या सुझाव किसी रूढ़िबद्ध नियम के मोहताज नहीं है, बल्कि चलन की ठोस ज़मीन से पैदा हुए हैं। गार्नर ने अपनी दूसरी किताब में अखबारों की कतरनों आदि को आधार बनाने के बजाय गूगल को अपना आधार बनाया था। गूगल ने इस बीच करोड़ किताब, किताबें स्कैन की है और उससे कौन से शब्द किस प्रकार और कितने बड़े पैमाने पर प्रयुक्त हो रहे हैं, इसके बारे में ढेर सारे तथ्य सामने आए हैं। मसलन गार्नर ने देखा कि ही प्लीडेड गिल्टी की तुलना में ही प्लेड गिल्टी का, अर्थात प्लीडेड की जगह प्लेड का चलन तेज़ी से बढ़ रहा है। लेकिन अब तक भी प्लीडेड का प्रयोग करने वालों की संख्या प्लेड की तुलना में तीन गुना ज़्यादा है। इसी के आधार पर गार्नर ने प्लीडेड का प्रयोग करने का सुझाव दिया। इसी बहुमत के प्रयोग के बिना पर उन्होंने पारंपरिक रन द गैंटलेट की जगह चालू रन द गॉन्टलेट के प्रयोग को स्वीकारा, क्योंकि गूगल की गणना में इसका प्रयोग करने वाले रन द गैंटलेट से काफ़ी ज़्यादा पाए गए। इस प्रकार लकीर के फकीर और तानाशाह कहे जाने वाले नुस्खेबाज तथा जनतंत्र और प्रगति के झंडा बरदार मान लिए गए वास्तववादी दोनों ने ही कालक्रम में यह स्वीकार लिया कि मानक अंग्रेज़ी का यथार्थ अत्यंत वैविध्यपूर्ण है। यहाँ यहाँ तक कि नियमों के मामले में भी इसमें विविधताएँ भरी हुई है। इसके चलते नुस्खेबाज अब वास्तव की ज़्यादा खोज खबर रखने लगे और वास्तववादी मानक अंग्रेज़ी में सही गलत की राय देने वालों के प्रति उदार हो गए। चलन के शब्दों में अब दोनों खेमों में एक विवेकशील आम सहमति बनती दिखाई दे रही है। इस प्रकार स्तंभकार के अनुसार अंग्रेज़ी भाषा की दुनिया में दशकों से चला आ रहा एक तीखा संघर्ष अब समाप्ति पर है। अंग्रेज़ी भाषा में चले इस खास प्रकार के भीषण युद्ध के वृत्तांत से अनायास ही हमें हिंदी में महावीर प्रसाद द्विवेदी और उनके काल की याद ताज़ा हो गई।
हिंदी में भाषा के सवाल पर वास्तव में यदि कभी कोई युद्ध की तरह की स्थिति रही है तो वह द्विवेदी जी के काल में ही थी। वो एक तरह से आज की हिंदी के निर्माण का काल भी कहा जाता है। उस युद्ध में तब जो तय हो गया, हिंदी लेखन भाषा के मामले में आज तक कमोबेश उन्हीं नियमों के अधीन चल रहा है। पिछले दिनों हमें गुलजार द्वारा किए गए रविंद्रनाथ के रविंद्रनाथ की कविताओं के दो संकलनों को देखने का मौका मिला था। रविंद्रनाथ को मूल बांग्ला के साथ उनके हिंदी अनुवादों को हम हमेशा देखते रहे हैं। अपने अब तक के देखे इन अनुवादों की तुलना में देवनागरी लिपि में गुलजार के उर्दू में किए गए अनुवादों में हमें कुछ दूसरे प्रकार की ताजगी का एहसास हुआ। लाभ के पृष्ठों पर ही हमने उन खंडों की एक छोटी सी समीक्षा लिखी। उसमें अनुवाद के इसी प्रसंग को उठाते हुए हमने लिखा था कि कोट अच्छे अनुवाद के बारे में कहा ही जाता है कि यह फूलदान की तरह कि किसी भी जीवित कृति को तोड़कर शुरू किया जाता है। रचना पहले टुकड़ों में बिखर कर अनुवादक के सामने आती है और अनुवादक इस फूलदान के टुकड़ों को जोड़ता है। फूलदान को तोड़ना ही अनुवाद के रूप में उसके नव निर्माण की शर्त है। दुनिया की क्लासिकल कृतियाँ इसी प्रकार तमाम भाषाओं और कालों में पहले बिखर कर फिर पुनर्रचना के ज़रिए कालजयी बनकर सामने आती है। कोट क्लोज। इसके साथ ही यह भी कहा था कि कोर्ट इसमें शक नहीं है कि किसी भी क्लासिकल कृति में हस्तक्षेप करने के अपने तमाम जोखिम भी होते हैं। इसमें सफलता के कोई निश्चित नुस्खे नहीं होते। और यह भी सच है कि अक्सर इस प्रकार के प्रयोगों की दुर्गतियाँ ही ज़्यादा दिखाई देती है, लेकिन वह भी हमेशा नहीं होता। इन सब के विपरीत सच्चाई यह है कि किसी भी क्लासिकल कृति के प्रति निष्ठापूर्ण रहने का मतलब ही है कि उसके साथ इस प्रकार का जोखिम उठाया जाना चाहिए। कृति के पारंपरिक रूप और ढांचे से चिपके रहना क्लासिक की भावना के साथ विश्वासघात करने का सबसे सुरक्षित उपाय कहा जा सकता है। रविंद्रनाथ की रचनाओं के हिंदी अनुवादों के मामले में इस प्रकार की लकीर की फकीरी के विध्वंसक परिणामों को हम लगातार देखते रहे हैं। खास तौर पर जिन लोगों ने रविंद्रनाथ के गीतों का रविंद्र संगीत की धुन को बनाए रखते हुए हिंदी में अनुवाद किया है, उन गीतों को सुनकर तो ये अनुमान लगाना भी कठिन होता है कि वे हिंदी में है या बांग्ला में या किसी और ही नई अबूझ सी भाषा में। इस प्रकार के अनुवादों को हम मच्छर मार अनुवाद कह सकते हैं, अर्थात ऐसा अनुवाद जिसमें मूल प्रति में किसी वजह से मरा हुआ मच्छर चिपका हो तो अनुवादक भी खोज कर वहाँ एक मच्छर को मार कर चिपका देता है।
ऐसे मच्छर मार अनुवाद के बजाय किसी भी दूसरी भाषा की क्लासिकल कृति को जीवित रखने का एकमात्र तरीका उसे खुला रखना है। भविष्य की ओर ले जाने वाला, काल काल को पार कराने वाला, एक ऐसी फ़िल्म जिसको विकसित करने का रसायन बाद में आता है। गुलजार की कविता की एक पंक्ति है, मैंने काल को तोड़ के लम्हा लम्हा जीना सीख लिया। रविंद्रनाथ के इन दो संकलनों का गुलजार का अनुवाद भी ऐसा ही है, काल को तोड़कर लम्बे लम्बे को जीने के समान। रविंद्रनाथ के औपनिषदिक चिंतन के खोल को आसमान की तरह और भी खोल देने वाला, उसमें और भी रंगों को भरने की संभावना पैदा करने वाला। अपने इन अनुवादों में गुलजार ने अपनी सुविधा के अनुसार कई मूल बांग्ला की कविताओं को अपना अवलंब बनाया है तो कहीं रविंद्रनाथ के अंग्रेज़ी के अनुवादों को। रविंद्र विशेषज्ञों की यह मान्यता रही है कि रविंद्रनाथ खुद अपनी कविताओं के अच्छे अनुवादक नहीं थे। गुलजार ने अच्छे बुरे अनुवाद के इस पहलू की बिना कोई परवाह किए उनके ढांचे को तोड़कर एक दूसरी भाषा के चौखटे में उतारने के लिए अपनी मर्ज़ी से कविताओं के मूल बांग्ला या अंग्रेज़ी पाठों का चयन किया है। कोटेशन क्लोज, ये लंबा उद्धरण था। इसके बाद ही इस समीक्षा में अनायास हिंदी का, खास तौर पर उसकी साहित्यिक भाषा का प्रश्न आ जाता है। साफ़ तौर पर कहा गया है कि कोट हिंदी की साहित्यिक भाषा का रविंद्रनाथ की बांग्ला भाषा से काफ़ी मेल है, क्योंकि कुछ ऐतिहासिक कारणों से ही यह भाषा मूलतः बांग्ला के प्रभाव के तहत ही विकसित हुई है। आलोक राय की पुस्तक हिंदी नेशनलिज्म से हिंदी की साहित्यिक भाषा के इस पहलू की सच्चाई को बखूबी सब जाना जा सकता है। इसीलिए इस किताब की भूमिका में नीलाद्री भट्टाचार्य ने हिंदी की साहित्यिक भाषा को एक मृत भाषा कहा था। हिंदी भाषी जनता और कथित हिंदी साहित्य के बीच का एक बड़ा अवरोध, जिसकी ओर रविंद्रनाथ की रचनाओं के हजारी प्रसाद द्विवेदी, अज्ञेय सहित साहित्य अकादमी द्वारा प्रकाशित उनके रचना संचयन में शामिल किए गए हिंदी अनुवाद भी संकेत करते हैं। हिंदी की साहित्यिक भाषा के मानदंड पर प्रामाणिक होने पर भी रविंद्रनाथ की रचनाओं का जो असर बांग्ला भाषी लोगों पर पड़ता है, उसका एक प्रतिशत भी हिंदी भाषी जनता पर नहीं पड़ता। नीलाद्री भट्टाचार्य के शब्दों में, कोट, साहित्यिक सृजन के क्षेत्र की एक मृत भाषा यह हिंदी समाज के सांस्कृतिक जीवन में एक जहर की तरह मौजूद है। वे यह भी कहते हैं कि हिंदी को यदि अपनी आंतरिक शक्ति को प्राप्त करना है और संपर्क की एक राष्ट्रीय भाषा का रूप लेना है तो उसे अपने खुद के दमित इतिहास को मुक्त करना होगा और राष्ट्रीय आधिपत्य कायम करने के लिए बदहवास स्वार्थी उच्च वर्ण के आभिजात्यों द्वारा खोजी गई हिंदी से अपने को अलग करना होगा। आलोक राय कहते हैं कि कोट है उनका, हिंदी एक मर्ज का नाम है और यही मर्ज की दवा भी है। यहाँ हम आलोक राय की जिस पुस्तक हिंदी नेशनलिज्म का ज़िक्र कर रहे हैं, उसे पुस्तक कहने के बजाय एक लगभग सवा सौ पन्नों की पुस्तिका कहना ही ज़्यादा संगत होगा। लेकिन उसमें उर्दू और उसकी अरबी फारसी लिपि के बरक्स हिंदी और देवनागरी लिपि के लिए जिस संघर्ष का आख्यान रचा गया है, वह अपने में किसी महायुद्ध के आख्यान से कम नहीं है। ऊपर जॉनसन के नाम के स्तंभ के हवाले से अंग्रेज़ी भाषा के अंदर नुस्खेबाजों और वास्तववादियों के जिस युद्ध की चर्चा की गई है, वह तो हिंदी के इस भाषाई युद्ध की तुलना में बच्चा कहलाएगा। हिंदी के इस भाषा युद्ध में भाषा की तुलना में दूसरे सामाजिक राजनीतिक विषय ज़्यादा जुड़े हुए थे। इसीलिए आलोक राय ने इसे हिंदी राष्ट्रवाद की लड़ाई का आख्यान कहा है। यह था भाषा में सुधार के ज़रिए अर्जित राष्ट्रवाद, जड़ों की ओर वापसी से अर्जित राष्ट्रवाद। यहाँ जड़ का मतलब है संस्कृत। कुछ उत्साहित जनों की दृष्टि में दुनिया की समस्त भाषाओं का गोमुख। हिंदी के तत्कालीन कथित रूप से उर्दू प्रभावित अंश को ठुकरा कर अर्जित किया गया हिंदी राष्ट्रवाद। वर्तमान की बाधा को नकार कर मीमांसा में अर्जित अपने ही प्राचीन स्व पर टिका राष्ट्रवाद। लेकिन अफसोस कि उस विस्मित स्व को प्राप्त करने की इस प्रक्रिया का परिणाम इतना घातक हुआ कि हमने इस मंथन से जो साहित्यिक भाषा पाई, वह नीलाद्री भट्टाचार्य के शब्दों में एक मृत भाषा है। अपने वर्तमान के नकार का इससे त्रासद परिणाम और क्या हो सकता है कि हम किसी मृत मृत युग में पहुँच जाए। अभिनव गुप्त के शक्ति प्राप्त करने के प्रत्यभिज्ञान तत्व का नारी के शरीर में प्रवेश करने के करके अंधेरे तंत्र लोक में खो जाने की त्रासदी जैसा ही है यह। इसी उत्तेजना में 30 मई 2016 के दिन अनायास ही हमने फेसबुक पर एक छोटी सी पोस्ट लगाई थी। उसका शीर्षक था और महावीर प्रसाद द्विवेदी।
उसमें लिखा था, कोट, आज के टेलीग्राफ में एम्परर ऑफ ऑल मेलोडीज के प्रसिद्ध लेखक सिद्धार्थ मुखर्जी की एक नई किताब the gene and intimate history की एक समीक्षा प्रकाशित हुई है। हमने इस किताब को देखा नहीं है, लेकिन टेलीग्राफ की समीक्षा में उससे एक उद्धरण दिया गया है। कोट है कि illness might vanish but so might identity, grief might diminished might be diminished but so might tenderness, traumas might be erased but so might history. रोग दूर हो सकते हैं, वैसे ही उसके साथ आदमी की पहचान भी। कष्ट कम हो सकते हैं, वैसे ही साथ में कोमलता भी। आघात खत्म हो सकते हैं, वैसे ही इतिहास भी। ओरहन पामुक अपने उपन्यास माय नेम इज़ रेड में एक जगह लिखते हैं, नुक्स से ही अंदाज पैदा होता है, ऐब ही आदमी की पहचान है। याद आती है अम्बर्टो इको की बात। वे उपलब्ध भाषा की तुलना फांसीवाद से करते हैं। कहते हैं फांसीवाद बोलने से रोकता नहीं, बोलने को थोपता है। प्राप्त भाषा का विन्यास इतना घातक है कि वह अपने अंदर गुलाम बना लेती है। उपलब्ध भाषा से छल करके एक प्रकार की गैर ईमानदारी और स्वस्थ तथा मुक्तिदायी चालाकी से साहित्य पैदा होता है। कहना न होगा, भाषा के मानकीकरण पर अतिरिक्त जोर साहित्य का आखेट है। और महावीर प्रसाद द्विवेदी, इसके आगे विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाकर हमने अपनी इस पोस्ट को खत्म किया था। किसी भी कथित ऐप को दूर करने की जिद के क्या परिणाम हो सकते हैं, सिद्धार्थ मुखर्जी के हवाले से हमारा ध्यान आलोक राय की पुस्तिका में हिंदी के भाषाई युद्ध के महानायक महावीर प्रसाद द्विवेदी तक चला गया था। सिद्धार्थ मुखर्जी की किताब द जीन में ही एक बात आती है, normalcy is the antithesis of evolution. कहना न होगा, हिंदी को उसके संस्कृत मूल से बांधकर स्थिर सामान्य बनाने के चक्कर में इस भाषा का बंध्याकरण कर दिया गया। गुलजार के अनुवाद और उसके सामने मृत समान लगते हजारी प्रसाद द्विवेदी, अज्ञेय आदि के रविन्द्रनाथ के अनुवादों ने सवाल पैदा किया कि क्या स्व को प्राप्त करने की पूर्ण प्रत्यावर्तन की प्रक्रिया से ही फिर एक बार हमें अपने वर्तमान को नकार कर उस स्व को प्राप्त करने की जरूरत नहीं है जो महावीर प्रसाद द्विवेदी के काल में ही भारतेंदु और शिवप्रसाद सितारे हिंद आदि के साहित्य से लेकर प्रेमचंद और उनके बाद मंटो, कृष्णचंद्र, अब्बास, बेदी, इस्मत आदि के साहित्य में धड़कता था, जो छायावादी बहानों से मुक्त हिंदी के उस परवर्ती लेखन में भी जिंदा रहा है जिसने लेखन के केंद्र में पाठक को रखना जरूरी समझा है।
अर्थात गुलजार के अनुवाद ने हिंदी में द्विवेदी जी कंपनी के नकार के नकार की एक गहरी ज़रूरत की ओर हमारा ध्यान आकर्षित किया। हिंदी नवजागरण के कथित अग्रदूत द्विवेदी जी ने हिंदी भाषा के क्षेत्र में ऐसा क्या किया था कि जिसके कारण अंग्रेज़ी में चले नुस्खेबाजों और व्यवस्थावादियों के युद्ध की यादों से कहीं ज़्यादा एक ऐसे भाषाई युद्ध की यादें ताज़ा हो गई, जिसने कईयों की दृष्टि में हिंदी की साहित्यिक भाषा के प्राण ही हर लिए। नवजागरण से चिर चिर निद्रा तक का यह परम प्रत्यावर्तन कैसे संभव हुआ था? प्रश्नवाचक चिन्ह। महावीर प्रसाद द्विवेदी रचनावली का पहला खंड हिंदी में चलाए गए इसी भाषाई महाभारत की कथा है, जिसके अंत में पांडवों के लिए सब कुछ छोड़कर जंगलों की ओर प्रस्थान के अलावा कुछ शेष नहीं रह गया था। हिंदी का यह प्रत्यावर्तन कोई मामूली प्रत्यावर्तन नहीं, बल्कि वैज्ञानिक प्रत्यावर्तन था, क्योंकि इस रचनावली के संपादक भारत यायावर ने प्रथम खंड की भूमिका में लिखा है कि कोट द्विवेदी जी का हिंदी भाषा और देवनागरी लिपि के लिए किया गया संघर्ष कितना ठोस और वैज्ञानिक है, इस खंड को पढ़कर स्वतः ही समझा जा सकता है। द्विवेदी जी का यह हस्तक्षेप ठोस तो ज़रूर रहा होगा, क्योंकि उसके हिंदी के उसके हिंदी के तत्कालीन स्वाभाविक विकास पर, जिसे खुद द्विवेदी जी ने बार बार अनस्थिरता से अभिहित किया था, इतना प्रभावशाली प्रहार करना मुमकिन नहीं था। लेकिन वो कितना विवेकशील अथवा वैज्ञानिक था, इसे अब साहित्य की एक मृत, उनके द्वारा छोड़ी गई उस अध्यापकी भाषा की विरासत को देखकर आसानी से प्रश्नों के घेरे में ला सकते हैं, जिसमें आज तक हिंदी का अकादमिक जगत पूरी तरह से जकड़ा हुआ दिखाई देता है। सवाल उठता है कि बहुलता की स्वीकृति के बिना क्या कभी कोई वैज्ञानिक ज्ञान मीमांसा संभव है, जो नए विचारों के जन्म की संभावनाओं को बनाए रखती है? बहुलता का निषेध ही तो धर्मशास्त्र की प्रमुख लाक्षणिकता है। द्विवेदी जी चिंतामणि घोष के उस इंडियन प्रेस की पत्रिका सरस्वती के पूरे 18 सालों तक संपादक रहे, जिसके पास सन 1922 तक, जब तक शांति निकेतन में रविंद्र भारती की स्थापना नहीं हुई थी, रविन्द्रनाथ के तमाम रचनाओं के प्रकाशन का एकाधिकार था। रविंद्रनाथ की गीतांजलि को प्रचारित करने तक में चिंतामणि घोष की भूमिका को याद किया जाता है। हम जानते हैं कि हर भाषा की अपनी एक गति होती है, लेकिन यदि उस पर किसी चीज़ का प्रभाव पड़ता है तो साहित्य का पड़ता है। वह साहित्य के प्रति संकेतों के प्रति संवेदनशील होती है, शासन या विद्वानों के निर्देशों पर वह नहीं चलती। दुनिया में इस प्रकार के असंख्य उदाहरण मौजूद है, जब शासन के भाषाई निर्देश कालक्रम में ऐसे गायब हो गए जैसे कभी थे ही नहीं। और साहित्य के संकेत किसी समय में न अपनाए जाने पर भी समय के अंतराल के साथ सामान्य भाषा के अंग बन गए। बांग्ला भाषा के क्षेत्र में रविन्द्रनाथ की भूमिका कुछ ऐसी ही मानी जाती है कि उनके साहित्य के ज़रिए ठीक उसी प्रकार आधुनिक बांग्ला भाषा का निर्माण हुआ था, जिस प्रकार कहा जाता है कि रविंद्रनाथ के परिवार यानी ठाकुरबाड़ी के ज़रिए बांग्ला जाति को अपना आधुनिक सांस्कृतिक इतिहास प्राप्त हुआ था। इसीलिए रविंद्रनाथ के लेखन ने बंगाली अस्मिता को तैयार करने में एक बड़ी भूमिका अदा की और साथ ही वह अस्मिता के सांस्कृतिक उपभोग से मिलने वाले आनंद का भी स्रोत बना। पाठक उसमें अपने स्व के विलय की प्रक्रिया से खुद को नए सिरे से जानता है, कुछ ढांचे की क्रियाशीलता से पैदा होने वाले आनंद का उपभोग करता है। वह कदापि पाठक की सत्ता से इनकार नहीं करता। बिल्कुल इन्हीं कारणों से हिंदी भाषी क्षेत्र में रविन्द्रनाथ और उनके लेखन की भाषाई संरचना की वह भूमिका कभी नहीं हो सकती थी जो बांग्ला में थी। उस, इस क्षेत्र की साहित्यिक अभिव्यक्ति की भाषा का, हिंदी भाषी क्षेत्र की साहित्यिक अभिव्यक्ति की भाषा का अपना खास ऐतिहासिक चरित्र था। उसमें तत्सम शब्दों की भरमार नहीं थी, बल्कि बोलचाल की भाषा से लेकर साहित्य की भाषा तक में उर्दू का, अरबी फारसी मूल के शब्दों का काफ़ी बड़ा स्थान। उर्दू भारत की आर्य भाषाओं में से ही एक थी, जिसका विकास आज के पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली और पूर्वी पंजाब में हुआ था। हिंदी, हिंदवी, जबान देहलवी, रेख्ता, दक्षिण में दखनी और गुजरात में गुजरी आदि नाना नामों से जानी जाने वाली इस भाषा में स्वाभाविक तौर पर मुसलमानों के आने के बाद फारसी और अरबी शब्द शामिल हुए हुए थे, लेकिन यह बाजारों में पनपी और सूफी संतों के ज़रिए सवारी गई थी। इसीलिए यह इस क्षेत्र के लोगों की बोलचाल की भाषा के साथ ही काफ़ी हद तक उसकी, उनकी सांस्कृतिक अस्मिता की एक भाषा भी रही है। उद्गम के लिहाज से इसमें कोई शक नहीं है कि उर्दू वही है जो हिंदी है, उद्गम क्षेत्र के लिहाज से।
अठारहवीं सदी में ही इसमें मीर, सौदा, इंसा आदि दर्जनों नामी गिरामी शायरों के साथ ही नज़ीर अकबर अकबराबादी हुए, जिनकी शायरी में इस पूरे क्षेत्र की जनता के दिलों की धड़कनें बोलती थी। उन्नीसवीं सदी में जौक अठारह सौ बावन, मोमिन अठारह सौ पचपन, गालिब अठारह सौ उनहत्तर और ज़फ़र तो इतने बड़े शायर हुए जो डेढ़ सदी बाद भी हमारी साहित्यिक अस्मिता के अंग बने हुए हैं। इधर के सालों के जोश, मजाज, फैज, फिराक, शायर, मजरूह, गुलजार और जावेद अख्तर तक आज हर हिंदी भाषी व्यक्ति की ज़ुबान पर है। हिंदी भाषी क्षेत्र की एक ऐसी प्रमुख भाषा के प्रति हिंदी नवजागरण के अग्रदूत महावीर प्रसाद द्विवेदी का क्या रवैया था? वे इसे इस क्षेत्र के लोगों की नहीं बल्कि एक धर्म की भाषा मानते सिर्फ़ मुसलमानों की और सीधे तौर पर इसे हिंदी की प्रतिद्वंदी बल्कि दुश्मन समझते थे। द्विवेदी जी की रचनावली के पहले खंड में हिंदी भाषा की उत्पत्ति शीर्षक से हिंदी संबंधी उनके लेखों का जो संकलन शामिल किया गया है, उसकी भूमिका की शुरुआत ही वे इस प्रकार करते हैं। कोटेशन, कुछ समय से विचारशील जनों के मन में यह बात आने लगी है कि देश में एक भाषा और एक लिपि होने की बड़ी ज़रूरत है और हिंदी भाषा और देवनागरी लिपि ही इस योग्य है। हमारे मुसलमान भाई इसकी प्रतिकूलता करते हैं। वे विदेशी फारसी लिपि और विदेशी भाषा के शब्दों से लबालब भरी हुई उर्दू को ही इस योग्य बतलाते हैं। परंतु वे हमसे प्रतिकूलता करते किस बात में नहीं? सामाजिक, धार्मिक, यहाँ तक कि राजनीतिक विषयों में भी उनका हिंदुओं से छत्तीस का संबंध है। भाषा और लिपि के विषय में उनकी दलीलें ऐसी कुतर्कपूर्ण, ऐसे निर्बल, ऐसी सदोष, ऐसी हानिकारणी है कि कोई भी न्यायनिष्ठ और स्वदेश प्रेमी मनुष्य इनसे सहमत नहीं हो सकता। बंगाली, गुजराती, महाराष्ट्री और मद्रासी तक जिस देवनागरी लिपि और हिंदी भाषा को देशव्यापी होने योग्य समझते हैं, वह अकेले मुट्ठी भर मुसलमानों के कहने से अयोग्य नहीं हो सकती। आबादी के हिसाब से मुसलमान इस देश में है ही कितने? फिर थोड़े होकर भी जब वे निर्जीव दलीलों से फारसी लिपि और उर्दू भाषा की उत्तमता की घोषणा करेंगे, तब कौन उनकी बात सुनेगा? कोटेशन क्लोज, पृष्ठ इक्कीस। हम समझते हैं कि इसके बाद शायद द्विवेदी जी के भाषा संबंधी वैज्ञानिक दृष्टिकोण पर अलग से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए।
यह धर्म की संकीर्णता से दूषित दृष्टिकोण। जिस भाषा और लिपि के बारे में उनका दावा है कि बंगाली, गुजराती, मद्रासी सब अपनी भाषाओं और लिपियों को छोड़कर एक टांग पर उसे अपनाने की आतुर प्रतीक्षा में है, वह आज तक संवैधानिक प्रतिज्ञाओं के बावजूद कायदे से राजभाषा तक बनने की स्थिति में नहीं है। उसके वर्चस्व का विरोध मुसलमान नहीं कर रहे हैं। आज तो हिंदी की विशेष स्थिति खत्म होने के कगार पर है। आज का सबसे बड़ा और कटु यथार्थ तो यह है कि देश भर के लोग हिंदी में नहीं, हिंदी पर नहीं, अंग्रेजी पर ज़्यादा जोर दे रहे हैं। राष्ट्रभाषा का नारा सरकार का एक दिखावटी नारा रह गया है। जो इस पर ज़्यादा जोर डालेगा वह देश पर विभाजनकारी दबाव डालने का अपराधी नजर आने लगेगा। द्विवेदी जी के इस संकलन में ग्रियर्सन के भाषा सर्वेक्षणों में इकट्ठा की गई सामग्री का प्रयोग करके लिखे गए जो पत्रकारिता मूलक लेख शामिल किए गए हैं, उनको अगर छोड़ दिया जाए तो लगेगा जैसे हिंदी के नाम पर वे उर्दू और उसके साथ ही थोड़े अंश तक मुसलमानों के खिलाफ किसी धर्म युद्ध में उतरे हुए थे। हिंदी के जरिए सारे देश को सिर्फ एक भाषा के सूत्र में पिरोने का उनका राष्ट्र प्रेम भी मूलतः उर्दू को खारिज करने पर केंद्रित था। अन्यथा एक बंगाली मिल्कियत के प्रेस के मुलाजिम के रूप में ही वे इतना तो भली भांति जानते थे कि बंगाली जाति बांग्ला को छोड़कर हिंदी को अपनाने वाली नहीं है। इसी प्रकार बार बार हिंदी के पक्ष में गुजराती और मद्रासियों के समर्थन की बात, समर्थन की उनकी बातों में भी रत्ती भर दम नहीं था। घुमा फिरा कर उनका सारा जोर इसी बात पर रहता था कि कोट उर्दू कोई जुदा भाषा नहीं है, वह हिंदी ही का एक भेद है। पृष्ठ सत्तावन। वे कहते, उन्होंने ये लिखा है कि देवनागरी लिपि के जानने वालों की संख्या फारसी लिपि के जानने वालों की संख्या से कई गुना अधिक। इस दशा में सारे भारत में फारसी लिपि का प्रचार होना सर्वथा असंभव और नागरी का सर्वथा संभव है। यदि मुसलमान सज्जन हिंदुस्तान को अपना देश मानते हो, यदि स्वदेश प्रीति को भी कोई चीज़ मानते समझते हो, यदि एक लिपि के प्रचार से देश को लाभ पहुंचाना संभव जानते हो, तो हठ, दुराग्रह और कुतर्क छोड़कर उन्हें देवनागरी लिपि सीखनी चाहिए। ये पृष्ठ इकसठ से लिया गया। हम इसी प्रकार एक और कोटेशन है। हम देखते हैं कि कुछ हिंदी जानने वालों का आग्रह उर्दू के समान दोषपूर्ण भाषा की लेख प्रणाली और उसके व्याकरण की तरफ मतलब से अधिक बढ़ रहा है।
पृष्ठ एक सौ सैंतालीस। इसी प्रकार बंगला, मराठी, गुजराती, संस्कृत और अंग्रेज़ी भाषाएँ हिंदी से बहुत बढ़ी चढ़ी अवस्था में है। उनकी प्रणाली न स्वीकार करके दिल्ली और लखनऊ की महा अनस्थिर व्याकरण विरुद्ध और अस्वाभाविक भाषा की नकल करके जहाज़ बे नाखुदा बनकर प्रमाद महासागर महासागर में जानबूझकर डूबना है। पृष्ठ एक सौ बावन। कुछ जगहों पर द्विवेदी जी ने उर्दू से नफरत न करने की हिदायतें भी दी है, लेकिन उनका सारा ज़ोर इस भाषा की सांस्कृतिक, सामाजिक सांस्कृतिक सच्चाई से इनकार करने पर ही रहा। अपनी सभ्यता बस उन्होंने खुद उर्दू या उर्दू वालों के लिए गाली गलौज की भाषा का प्रयोग तो नहीं किया, लेकिन अपने इस संकलन के परिशिष्ट में शामिल किए गए उन्हीं के शब्दों में अपनी अभिन्न, अभि, अपनी अभिन्नात्माओं के लेखों के ज़रिए वे उसे उर्दू सुर्दू, वर्ण संकरी संकरी सत्यानाशीन उर्दू, मुँह काली उर्दू, दोगली उर्दू उर्दू निगोड़ी, कुलक्षणी उर्दू आदि कहने से नहीं चूके। इस लेख के शुरू में अंग्रेज़ी भाषा में नुस्खेबाजों और वास्तववादियों के बीच लंबे संघर्ष का संबंध इस बात में देखा गया था कि दोनों पक्षों ने ही सब मामलों में विविधता को स्वीकारा था और इसी वजह से दोनों के बीच क्रमशः एक सहमति कायम होती चली गई। लेकिन हमारे हिंदी नवजागरण के अग्रदूत के यहाँ यथार्थ में वैविध्य के प्रति सहनशीलता का भाव नहीं के बराबर था। उनका वश चलता तो भारत की दूसरी सभी भाषाओं को खत्म करके अकेले हिंदी का वर्चस्व कायम कर देते। लेकिन इस अपूर्ण कामना से पैदा हुई खींच को उन्होंने हिंदी क्षेत्र की ही एक और सशक्त भाषा उर्दू पर उड़ेल देने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। अंग्रेज़ी में ब्रायन गार्नर ने भी कौन से शब्दों को चलन में रखा जाए और किन्हें छोड़ दिया जाए, उसके लिए संख्या तत्व का प्रयोग किया था। उन्होंने गूगल की गणना के आधार पर ही प्ले, प्लीड और गॉन्टलेट के प्रयोग को स्वीकारा था और प्लेड और गैंटलेट के प्रयोग को ठुकरा दिया था। लेकिन द्विवेदी जी तो संख्या के आधार पर शब्दों के प्रयोग पर नहीं, बल्कि भाषाओं के अस्तित्व पर ही अंतिम राय दे रहे थे। आबादी के हिसाब से मुसलमान इस देश में है ही कितने? फिर थोड़े होकर भी जब वे निर्जीव दलीलों से फारसी लिपि और उर्दू भाषा की उत्तमता की घोषणा कर देंगे, तब कौन उनकी बात सुनेगा? और हिंदी के अकादमिक जगत की स्थिति यह है कि उसके लिए तो जैसे डॉक्टर रामविलास शर्मा ने अपनी किताब महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण से एक ऐसी लक्ष्मण रेखा खींच दी है कि उसे लगता है मानो उसके बाहर कदम रखते ही उसके सतीत्व के हरण का खतरा पैदा हो जाएगा।
यह जगत अपने में बंद, खुद तक सीमित एक ऐसा जगत है जो हमेशा से अपने अंदर ही अंदर गुथ कर निर्मित होता रहा है। लेवी स्ट्रास के संरचनावाद की तरह इस पाठ का बाह्य कुछ न होने से इस पर बाहर का न कोई असर पड़ता है, न उस, इसकी बाहर से व्याख्या की जा सकती है। संरचनावाद में विचार के उच्च के बारे में नहीं सोचा जाता है। जो एक बार है वो हमेशा है, कोई उससे बाहर नहीं जा सकता। ज़्यादा से ज़्यादा उस उच्च को मिथक में बदल दिया जा सकता है। डॉक्टर रामविलास शर्मा की तरह के प्रगतिशीलों ने हिंदी के इस जगत में रामचंद्र शुक्ल के नाम पर रहस्यवाद विरोध का एक बाहरी जीवाणु डालकर साहित्यिक क्रियाशीलता के मिथकीकरण का ऐसा काम किया जो साहित्य में आत्मगतता से इनकार का एक उत्कट, कुत्सित और कुवचनों से भरा रुच्छता का रोग साबित हुआ। इसे देखते हुए आज यह कहने में भी, कहने में जरा भी हिचक नहीं होती कि इससे तो बेहतर है उस छायावाद, उस भाववाद की शरण में जाना जो कम से कम अलौकिक ईश्वरीय अन्न की खाई तैयार करके हमारे शरीर की, हमारी पहुँच की सीमाओं के संकेत तो देता है। सच यह है कि वर्तमान का डर ही अतीत पर रहस्य के आवरण डालता है। अतीत रहने का स्थान नहीं होता, वह तो सीखों का एक कुआँ है जिसमें हम अपने काम की, जिसमें से हम अपने काम की चीज़ें निकालते हैं। लेकिन ऐसे सांस्कृतिक रहस्यीकरण का दूसरा नुकसान यह होता है कि हम खामखा किसी भी कृति को बहुत दूर की चीज़ बना लेते हैं, जिससे अपने काम की चीज़ निकालना हमारे लिए दुष्कर हो जाता है। साल भर पहले वर्धा के महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की पत्रिका बहुवचन का महावीर प्रसाद द्विवेदी पर एक विशेषांक अप्रैल जून 2015 आया था। उसका प्रत्येक लेख डॉक्टर शर्मा की एक पक्षीय बातों के पृष्ठपोषण के अलावा कुछ नहीं था। एक भी विद्वान के मन में उर्दू भाषा के प्रति द्विवेदी जी के शत्रुतापूर्ण रुख के बारे में कोई सवाल पैदा होता नहीं दिखाई देता है। यह एक ही चीज को बार बार दोहराए जाने के खोखलेपन की क्षुद्रता का उदाहरण है। द्विवेदी जी की बीसवीं सदी, द्विवेदी जी बीसवीं सदी के प्रारंभ के उस काल में जब बांग्ला नवजागरण अपने उरूज पर था, एक बंगाली व्यवसायी की महत्वाकांक्षी हिंदी पत्रिका पत्रिका के लग, लगातार 18 साल तक संपादक रहे। इसके पहले वे एक दक्ष रेलवे कर्मचारी थे और रेलवे में नौकरी के दौरान ही सरस्वती के मालिक चिंतामणि घोष ने उन्हें अपनी पत्रिका के लिए चुन लिया था। सरस्वती का प्रकाशन सन 1900 से 1900 में काशी के नागरिक प्रचारिणी सभा के सहयोग से शुरू हुआ था।
इसके सात साल बाद इसी प्रेस से कोलकाता से प्रदीप और प्रवासी जैसी प्रसिद्ध बांग्ला पत्रिकाओं के संपादक रमानंद चटर्जी ने अंग्रेजी में मॉडर्न रिव्यू पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया, जो उस जमाने में पूरे भारत के बौद्धिक विमर्श का सबसे प्रमुख मंच बनकर सामने आई थी। इसी डर्रे पर स्वाभाविक ही था कि सरस्वती की तरह की हिंदी की एक महत्वपूर्ण पत्रिका में भी उसके संपादक के नाते द्विवेदी जी ने अपने समय के विविध विषयों पर उल्लेखनीय पत्रकारिता मूलक लेखन भी किया। लेकिन ध्यान से देखा जाए तो इतिहास, पुरातत्व, श्रद्धांजलि और विविध प्रसंगों के अलावा उनके लेखन का अधिकांश हिस्सा साहित्य और भाषा से संबंधित ही था। मसलन रचनावली के पहले भाषा विषय खंड के बाद उसका दूसरा खंड भी साहित्य संबंधी टिप्पणियों का संकलन है। और इन तमाम टिप्पणियों में मूलतः उनका क्या नजरिया था? वे साहित्य को रचनाकार के अंतःकरण में उपजे रस का शब्द रूप मानने पर भी खुद को जैसे साहित्य रसिक नहीं, बल्कि साहित्य संचालक मानने लगे थे। अपनी नाट्यशास्त्र पुस्तिका में वे कहते हैं कि नाट्यशास्त्र के आचार्य भरत जी की आज्ञा है कि दृश्य काव्य की भाषा बहुत ही परिमार्जित होनी चाहिए। इस नियम का पालन दृश्य काव्य के कवियों ने किया, कवियों ने बड़ी दृढ़ता से किया। अर्थात श्रेष्ठ नाटक नाटक लिखे गए आचार्य भरत के निर्देशों का सख्ती से पालन करके। और कहना ना होगा सरस्वती के संपादक की पीठ से आचार्य द्विवेदी ने अपने लिए हिंदी भाषा और साहित्य के बारे में आचार्य भरत की पीठ को सुरक्षित कर लिया। कविता में छंद, भाषा, अर्थ और विषय सभी मामलों में वे कवियों के कर्तव्यों को निर्धारित करने लगे। परिणाम यह हुआ, जैसा कि पहले ही कहा जा चुका है, वे खुद तो कालिदास, भवभूति और भक्त कवियों की रचनाओं के रसिक बने रहे, किंतु बाद की रचनाओं के मामले में वे कोरे निदेशक बनकर सामने आए। हिंदी समालोचना के क्षेत्र में वह जमीन तैयार कर दी जिस पर रामचंद्र शुक्ल अठारह सौ चौरासी से उन्नीस सौ इकतालीस ने छायावादी रचनाकारों से लेकर प्रेमचंद तक की आसानी से लानत मलामत की। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने भी इससे शास्त्रों के प्रयोग से साहित्य को हाँकने की भरपूर सीख ली। मुक्तिबोध शमशेर ही नहीं, जैनेन्द्र यशपाल तक उनके डंडों की मार से नहीं बचे।
शास्त्रों की चौखटाबंदी की विडंबना यह है कि वह खुद भी चौखटा बंद हो जाता है। शास्त्रों का बंदी विद्वान यथार्थ में रमने की अपनी अपनी जैविक क्षमता को गंवा देता है। इसी के चलते डॉक्टर शर्मा अंततः खुद एक जीते जागता, जीते जागते अंतर्विरोध बनकर रह गए। एक तरफ़ यह और दूसरी तरफ़ वह, एक तरफ़ गदर और दूसरी तरफ़ छायावाद, एक तरफ़ अंग्रेज़ी से विरोध और दूसरी तरफ़ उर्दू से विरोध के बीच मेल बैठाने की बाजीगरी से तत्काल में बाजी मात करने वाली त्रिपुंजिया अहमन्यता के खिलाड़ी, जिनका अपना लेखन अंत में अपने सामान्य नैतिक तत्व को भी गंवा कर शांत होता है। डॉक्टर शर्मा के अंतिम भारी भरकम ग्रंथ, भारतीय संस्कृति और हिंदी प्रदेश के दो खंड इसके सबसे बड़े प्रमाण हैं। इन ग्रंथों तक आते आते खुद उनके लिए ही हिंदी नवजागरण का दो कौड़ी का मोल नहीं रह जाता है। और जिस हिंदू सांप्रदायिकता के विरोध में उन्होंने हिंदी जाति के तत्व को खड़ा करना चाहा था, अंत में वे सारता उसी सांप्रदायिकता के सेवकों के कतार में शामिल दिखाई देने लगते हैं। अपने लेखन के नैतिक तत्व को भी गंवा देते हैं। बहरहाल, लंबे समय तक अपने समय की एक महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी पत्रिका के संपादक के नाते अनेक विषयों पर द्विवेदी जी की सूचनामूलक टिप्पणियों के महत्व से उसी प्रकार इनकार नहीं किया जा सकता, जिस प्रकार हिंदी में सरस्वती पत्रिका की भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता है। आज के ज़माने में <clears throat> जब हम दुनिया की इकोनॉमिस्ट आदि की तरह की बड़ी बड़ी पत्रिकाओं को देखते हैं तो अक्सर पाते हैं कि बहुत ही महत्व तो अक्सर पाते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसी सूचनामूलक टिप्पणियों, लेखों पर उसके लेखक का नाम भी नहीं होता है। पत्रिका का ब्यूरो एक एक विषय पर बड़े बड़े परिशिष्ट तैयार करता है। मसलन उसके बिल्कुल ताज़ा 28 मई 2016 से 3 जून 2016 के अंक में आप्रवासन, माइग्रेशन विषय पर 14 पृष्ठों की ढेर सारी सामग्री है, जिसमें आदमी की घर की तलाश, इस विषय पर होने वाले विमर्श की पदावली, उसकी राज, इसकी राजनीति, इसका एक काम चलाऊ समाधान, इससे हासिल की जाने वाली श्रम शक्ति, इसके भौगोलिक पहलू, इसकी अनित्यता और इसके संभावित सुफल पर अलग अलग महत्वपूर्ण सामग्री और उन पर टिप्पणियाँ भी है। लेकिन किसी पर उसके किसी लेखक का नाम नहीं है। ये सारी सामग्री एक अंतर्राष्ट्रीय समस्या को समझाने में एक पत्रिका की भूमिका के रूप में सामने आती है। इकोनॉमिस्ट के अंकों में इस इस प्रकार के विशेष पृष्ठों के परिशिष्ट अक्सर आते रहते हैं। इन सामग्रियों से इकोनॉमिस्ट पत्रिका का संपादक आज के समाज में खुद को किसी संक्रांतिमूलक घटना का अग्रदूत नहीं बता सकता है।
सरस्वती के बारे में डॉक्टर रामविलास शर्मा ने लिखा है कि कोट, जब यह पत्रिका प्रसिद्ध हो गई, तब भी उपयुक्त लेख प्राप्त करते रहना सरल नहीं था। यदि द्विवेदी जी ने अपना दल बनाकर सरस्वती में इस दल के लेखकों की चीज़ें ही वे छापते रहते, उसके स्तर का ध्यान न रखते तो सरस्वती हिंदी की जातीय पत्रिका न होती, वह हिंदी की प्रतिनिधि पत्रिका न होती। रामविलास शर्मा, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण पृष्ठ तीन सौ पैंसठ। लेकिन पत्रिकाओं में काम करने वाले ऐसे दल को ही आज ब्यूरो कहा जाता है, जो उसके लेखक या संपादक का नहीं, समग्र पत्रिका का चरित्र बनाता है, जैसा कि हमने ऊपर इकोनॉमिस्ट के संदर्भ में कहा है। द्विवेदी जी जिसे स्वतंत्र, द्विवेदी जी ने जिसे स्वतंत्र पुस्तक कहते हैं, एक ही पुस्तक लिखी, संपत्ति शास्त्र, उनकी प्रकाशित अकेली पुस्तक। कभी जवानी के दिनों में टके साधने के लिए एक और अत्यंत रस भरी किताब ज़रूर लिखी थी और उसे लेकर काफ़ी बड़े बड़े सपने भी देखे थे, लेकिन वह उनकी स्वाभिमानी पत्नी का कोप भाजन बनकर जो एक संदूक में बंद हुई तो फिर उसने कभी दिन का उजाला नहीं देखा। संपत्ति शास्त्र की भूमिका में द्विवेदी जी ने बड़ी विनम्रता से स्वीकारा है कि ऐसे विषय की पुस्तक लिखने की हमें योग्यता नहीं होने पर भी, योग्यता नहीं होने पर भी जब दूसरा कोई योग्य व्यक्ति हिंदी में यह नहीं कर रहा है, तब अकर्णांध मंदकरण श्रेय के तर्क पर हमारे सदृश अयोग्य जन भी यदि अपनी सामर्थ्य के अनुसार इस शास्त्र के स्थूल सिद्धांत हिंदी में लिखकर उनके प्रचार का यत्न करे तो कोई दोष की बात नहीं। इसी भूमिका में द्विवेदी जी ने अंग्रेजी, बंगला, उर्दू, मराठी और गुजराती की उन सत्रह किताबों का नाम गिनाया है जिनसे इस किताब को लिखने में सहायता ली गई। उनके अतिरिक्त समाचार पत्रों, मासिक पुस्तकों और सरकारी रिपोर्टों से भी मदद ली गई। यहाँ तक कि उन्होंने पंडित माधवराव सप्रे बीए की हिंदी में अर्थशास्त्र संबंधी पुस्तिका, पुस्तक की उस पांडुलिपि पांडुलिपि का भी उल्लेख किया है, जो सप्रे ने सालों पहले लिख लेने के बाद भी प्रकाशित नहीं कराई थी और द्विवेदी जी के मांगने पर उन्हें भेज दी थी। इस पुस्तक इस पुस्तक को लिखने की इस प्रकार की तैयारी के बाद भी द्विवेदी जी अपनी भूमिका के अंत में लिखते हैं कि कोर्ट संभव है उन्हें पुस्तक की त्रुटियों को देखकर किसी योग्य विद्वान को हिंदी पर दया आवे और उसके उदार मन में संपत्ति शास्त्र पर एक निर्दोष, निर्भ्रांत और निरुपम पुस्तक लिखने की इच्छा उत्पन्न हो। यदि हमारी यह संभावना कभी किसी समय फलीभूत हो जाए तो हम समझेंगे कि हमारे त्रुटि परिपूर्ण कि हमारी त्रुटि परिपूर्ण पुस्तक ने बड़ा काम किया है। क्वेश्चन क्लोज। यह था द्विवेदी जी का बड़प्पन। सरस्वती में उनके लेखन की विपुल सामग्री से लगभग पिचासी किताबें प्रकाशित हुई थी, लेकिन खुद की किताब के रूप में उन्होंने सिर्फ़ संपत्ति शास्त्र को मान्यता दी। बाकी साहित्य, इतिहास और पुरातत्व दुनिया के नाना विषयों तथा अनेक व्यक्तियों पर उनकी टिप्पणियों को उन्होंने अपने संपादकीय काम की जरूरतों की उपज माना। द्विवेदी जी कितने महत्वपूर्ण और निष्ठावान संपादक थे, उसे उनके आत्मनिवेदन के इस अंश से भी जाना जा सकता है, जिसमें वे लिखते हैं, कोट, सरस्वती के संपादन का भार उठाने पर मैंने अपने लिए कुछ आदर्श निश्चित किए। मैंने संकल्प किया कि पहला वक्त की पाबंदी करूँगा, दूसरा मालिकों का विश्वास पात्र बनने की चेष्टा करूँगा, तीसरा अपने हानि लाभ की परवाह न करके पाठकों के हानि लाभ का सदा ख्याल रखूँगा और चौथा न्याय पथ से कभी न विचरूँगा। इसी में आगे वे विस्तार से यह भी बताते हैं कि उन्होंने अपनी इन प्रतिज्ञाओं का किस प्रकार सदैव पूरी निष्ठा से पालन करने का यत्न किया। कोट, प्रेस की मशीन टूट जाए तो इसका जिम्मेदार मैं नहीं, पर कापी समय पर न पहुँचे तो उसका जिम्मेदार मैं हूँ। मैंने अपनी इस ज़िम्मेदारी का निर्वाह जी जान होम कर किया। चाहे पूरा का पूरा अंक मुझे ही क्यों न लिखना पड़े, कापी समय पर ही मैंने भेजी। मैंने तो यहाँ तक किया कि कम से कम छः महीने आगे की सामग्री सदा अपने पास प्रस्तुत रखी। सोचा कि यदि मैं महीनों बीमार पड़ जाऊँ पड़ जाऊँ तो क्या हो। दूसरा, मालिकों का विश्वास भाजन बनने की चेष्टा में मैं यहाँ तक सचेत रहा कि मेरे कारण उन्हें कभी उलझन में पड़ने की नौबत नहीं आई। सरस्वती के जो उद्देश्य थे उनकी रक्षा मैंने दृढ़ता से की। तीसरा, उस समय तो कितनी ही महार इस समय तो कितनी ही महारानियाँ तक हिंदी का गौरव बढ़ा रही है, पर उस समय एकमात्र सरस्वती ही पत्रिकाओं की रानी नहीं, पाठकों की सेविका थी। अल्पज्ञ होकर भी किसी पर अपनी विद्वता की झूठी छाप लगाने की कोशिश मैंने कभी नहीं की। चौथा, सरस्वती में प्रकाशित मेरे लघु लेखों, नोटों और आलोचनाओं ही से सर्वसाधारण जन इस बात का पता लगा सकते हैं कि मैंने कहाँ तक न्याय मार्ग का अवलंबन किया। कोटेशन क्लोज। द्विवेदी जी की उपरोक्त सारी बातें इस बात का सबसे बड़ा प्रमाण है कि वे एक बड़े संपादक से अपेक्षित मूल्य बोध के जीवन और ज्वलंत उदाहरण थे।
यह स्वयं में हिंदी को उनका बड़ा, कम बड़ा अवदान नहीं था। किसी भी दृश्यपट में एक व्यक्ति के प्रवेश से दृश्य बदल जाता है। इतिहास में भी व्यक्ति का प्रवेश एक घटना होता है। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल में आचार्य द्विवेदी का प्रवेश एक ऐसा ही सर्वस्वीकृत ऐतिहासिक तथ्य है, जिससे हिंदी लेखन का परिदृश्य बदल गया था। लेकिन हमारी मुश्किल यह है कि हम एक अकल्पनीय गति से बदल रही चीज़ों के काल में रह रहे हैं। और जब कोई विचार निश्चयात्मक नहीं होता, तब मुमकिन नहीं रह जाता कि किसी भी चीज़ को ईश्वर की तरह का अंतिम सत्य मानकर हम उसका पूजन करने लगे। कोई भी सही समझ जब गलत रूप से पेश की जाती है तो उससे उलझनें पैदा होती है। लेकिन उससे बहुत ज़्यादा उलझनें तब पैदा होती है जब किसी गलत समझ को सही रूप में पेश किया जाने लगता है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को हिंदी नवजागरण का अग्रदूत बनाने की रामविलास शर्मा की पूरी तरह से गलत समझ ने हिंदी के अकादमिक दुनिया को इसीलिए भारी परेशानी में डाल रखा है। इतिहास के मनगढ़ंत आख्यानों आख्यानों को रचने वाले बुद्धिजीवियों से पैदा होने वाली ये एक सामान्य समस्या है। डॉक्टर शर्मा ने पहले खुद हिंदी नवजागरण के एक मिथकीय मिशन को अपनाया। सरस्वती पत्रिका के खास परिवेश से अलग करके महावीर प्रसाद द्विवेदी को एक अलग व्यक्ति की शक्ल दी और फिर इस आत्मविखंडित व्यक्ति के ज़रिए उसके यथार्थ जगत को एक आत्मिक रूप दे दिया। इस प्रकार एक अगोचर अगोचर जादुई शक्ति से एक काल में भाषा, साहित्य, विचार के सभी रूपों को मायावी बनाकर एक नए यथार्थ की सृष्टि की गई। व्यक्ति में देवत्व की स्थापना हमेशा उसका सर्वस्व छीन कर ही की जाती है। तभी जन्म से ही सृष्टि के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए अवतरित चरित्र भगवान की बाल लीलाओं से लेकर अंत समय तक लीलाओं वाला लीला पुरुष तैयार होता है। संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी के अंत से नवजागरण के दूत महावीर प्रसाद द्विवेदी का उदय हुआ। द्विवेदी जी अपने कृत कार्यों को उदर पूर्ति का परिणाम बताते हैं, लेकिन डॉक्टर शर्मा उसे कहते हैं हिंदी नवजागरण के लिए समर्पित प्राण का कृतित्व। जब द्विवेदी जी से उनके जीवन के यथार्थ को छीन कर उनके, उन्हें नवजागरण का दूत बना दिया जाता है, तभी तो डॉक्टर शर्मा का हिंदी नवजागरण का गढ़ा हुआ मिथकीय यथार्थ निर्मित हो पाता है। किसी भी कृति के वैज्ञानिक अध्ययन की सबसे पहली शर्त यह है कि हम उस कृति में जो और जैसा लिखा गया है, सबसे पहले बिल्कुल उसे वैसे ही पढ़े, न कि उसमें जो उसमें नहीं लिखा गया उसे पढ़ने पर ज़ोर देने लगे। यही बात व्यक्तियों के अध्ययन पर भी लागू होती है। इन्हीं कारणों से ऐसा लगता है कि आज यदि हमें द्विवेदी जी की वास्तविक पहचान कायम करनी है तो सबसे पहले हिंदी नवजागरण के दूत बना दिए गए द्विवेदी जी की हत्या करनी होगी। ईश्वरीय प्रतिमाओं को नकारा नहीं जा सकता है। इसके लिए ज़रूरी होता है कि ईश्वर के उस व्यक्ति रूप को नकारा जाए जो कुछ आस्थावानों की बदौलत ईश्वर संबंधी कपोल कल्पनाओं को जन्म देता है। माइथोलॉजी शुरू होती है संसार में ईश्वर के अवतरण के पहले के उस रहस्य में संसार की कहानियों से। इसीलिए जब जब भी किसी व्यक्ति का मिथक तैयार किया जाता है तो ईश्वर की तरह सबसे पहले उसके इतिहास को रहस्य में बना दिया जाता है। उसे समय काल से काट दिया जाता है। उसका सामान्य आदमी का रूप उसका सच नहीं रह जाता। अपने देश काल से निर्मित सामान्य मनुष्य जब किसी मनुष्य का सच नहीं रह जाता, बल्कि उसका सच उसके बाहर का दैवी शक्तियों जैसा दिखाई देने लगता है, तभी आदमी आदमी नहीं रह जाता, ईश्वर बन जाता है। सामान्य लोगों पर लागू होने वाले मानदंडों के परे की चीज़ बन जाता है। वह सदा से स्वयं संपूर्ण होता है, सनातन रूप से सभी प्रभावों से मुक्त, सभी तर्कों से परे। ऐसे में मिथकीय प्रतिमा में कैद मृत ईश्वर के सच तक पहुँचने का सही तरीका ईश्वर के बारे में अपने सोच में आए ऐतिहासिक परिवर्तनों को सिर्फ़ बताने तक सीमित रहने के बजाय खुद ईश्वर का इतिहास लिखने की ओर बढ़ना है। सरस्वती पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी के प्रति आंतरिक श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए हम उन्हें उन तमाम ज्ञानी गुणी अध्यापक जनों की कैद से मुक्त कराने का आह्वान करते हैं, जो सब मिलकर इस काम को साबित करने में जुटे हुए हैं कि आधुनिक हिंदी अकेले महावीर प्रसाद द्विवेदी के हाथों उनकी करिश्माई दैविक शक्ति से उनके संपादन में निकली एक पत्रिका के ज़रिए वैसे ही निकली है, जैसे कभी शंकर जी की जटा से गंगा निकली थी। सिद्धार्थ मुखर्जी अपनी किताब द लॉ ऑफ़ मेडिसिन में कहते हैं कि चिकित्सा की दुनिया इतनी बेतरतीब और अनिश्चित होती है, जिसकी मैंने कल्पना भी नहीं की थी। शरीर के अंगों, बीमारियों और रासायनिक प्रतिक्रियाओं के तमाम नामकरणों से डॉक्टरों ने ज्ञान के एक लगभग असंभव क्षेत्र से खुद को बचाने के तरीके खोजे हैं। तथ्यों की भीड़ ने एक कहीं गंभीर, कहीं ज़्यादा गंभीर और महत्वपूर्ण समस्या को ओझल किया है। ज्ञान सुनिश्चित, तयशुदा, सही और ठोस तथा विवेक अनिश्चित, तरल, अधूरा और अमूर्त के बीच संगति कायम करने की समस्या को ओझल किया गया है।
चिकित्सा के नियम अधूरेपन और लक्षणों पर टिके हैं, नियम होते हैं। ये ज्ञान के सभी अनुशासनों पर समान रूप से लागू होते हैं। फिर कहा यही जाता है कि एक की बुराई के चयन के बाद हम अच्छाई को तभी प्राप्त करते हैं जब हम अपनी परिस्थिति की दुरावस्था से परिचित हो जाते हैं। बहरहाल, इस लेख का अंत हम एक चालू उक्ति से करना चाहेंगे, जो इस प्रकार है, जख्म को वही चाकू भर सकता है जो उसे चीर देता है। नमस्कार।